आप सबको डॉक्टर रजनीरमण झा सह आचार्य संस्कृत विभाग राजकीय महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्यालय बीकानेर का नमस्कार स्वीकार हो। हमने आ, कल कारक प्रकरण प्रारंभ किया था जिसमें प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा को हमने प्रारंभ किया था। ये थोड़ा कठिन सूत्र है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको लिख कर भेजा भी है और कल बताया भी था, आज फिर उसको देखते हैं। प्रातिपदिक क्या है? तो प्रातिपदिक हैं जिनमें अर्थ होता है। जैसे राम है तो उसमें अर्थ है, जो धातु नहीं होता यानी उसको क्रिया के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते, और जो प्रत्यय नहीं होता। प्रत्यय बताया था कि सुओजस आदि प्रत्यय ही है, तिप्तस जी भी प्रत्यय ही है, इण है, अण है, ठय है, ठक है, बहुत सारे प्रत्यय हैं। तो प्रत्यय नहीं है, राम प्रत्यय नहीं है, तो अब वो क्या कहलाएगा? प्रातिपदिक कहलाएगा। इसी तरह से कृदंत जो है कर्तव्य बताया था आपको, या तद्धितांत जैसे दाशरथी बताया था, राघे, राधेय, राघव, माधव, ये सब प्रातिपदिक बनते हैं किससे लग के? कृदंत प्रत्यय लग कर, तद्धित, तद्धितांत प्रत्यय लग कर, तद्धित प्रत्यय लग कर। तो माधव और राघव हो गए तद्धितांत, और कर्तव्यम हो गया कृदंत। और एक कहते हैं समासांत, समास जिसमें होता है, तो राजपुरुष है वह समासांत है, तो राज, राज्य पुरुष, राजा के पुरुष का समास होता है। तो इन तीनों को इन तीनों को भी प्रातिपदिक कहते हैं। तो इस प्रातिपदिक का अर्थ कैसे मालूम होता कि ये राम जो है, ये राम जो अर्थ देगा ये कैसे मालूम होगा? तो संस्कृत साहित्य में कहते हैं कि प्रथमा विभक्ति में, जो प्रथमा विभक्ति में एक वचन है, उसका प्रयोग जब होता है तो उसके अर्थ का पता लग जाता है। जैसे रामः है तो रामः से पता चलेगा राम का, न कि राम से, क्योंकि वाक्य में राम का प्रयोग तो होता नहीं है, वाक्य में प्रयोग होता है रामः का, उससे पता चलेगा कि राम क्या है, प्रातिपदिक है। तो प्रातिपदिक के अर्थ को, प्रातिपदिक वास्तव में क्या है उसके अर्थ को प्रथमा विभक्ति से जानते हैं। राम पुल्लिंग है, रामा होता है, तो उसके, उसके उसको अर्थ को जान गए। सीता स्त्रीलिंग है, उसका स्त्रीलिंग के रूप में प्रयोग होता है, तो वह भी कैसा होगा, जब प्रथमा में सीता होगी, सीता सीते सीता बनेगा ना, तब जाकर पता चलेगा कि यह स्त्रीलिंग है। उसी तरह से फलम फले फलानी है, वो उसका प्रथमा एक वचन में और द्विवचन में और बहुवचन में फलम फले फलानी होगा। तो इसमें प्रथमा विभक्ति होने से क्या होता है कि उस प्रातिपदिक का अर्थ पता चल जाता है, इसीलिए कहा प्रातिपदिकार्थ। फिर दूसरी बात क्या कही, लिंग। लिंग प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा। तो इसमें यह कहा कि जब रामा कहते हैं तो रामा कहने से उसमें पुल्लिंग है यह तो पता चल ही जाता है, सीता कहने से स्त्रीलिंग है यह तो पता चल ही जाता है, फलम कहने से नपुंसक है यह पता चल ही जाता है। फिर अलग से लिंग क्यों लिया? तो यहाँ कहा कि प्रातिपदिक के अर्थ को तो वह शब्द बताता है, उसके लिंग को भी बताता है, लेकिन कई बार विशेष स्थितियों में वह नहीं बता पाता। जैसे तट है तो तट पुल्लिंग में भी होता है, स्त्रीलिंग में भी होता है, न और नपुंसक में भी होता है। तो ऐसे तो पता चलेगा नहीं, अगर वो प्रातिपदिक रूप में रहेगा तो कुछ भी नहीं पता चलेगा। तो फिर उसको पद बनाया जाए, तो पद बनाया जाए तो पता चला कि कि पद बनाया जाए तो उसको उसमें प्रथमा विभक्ति लानी पड़ेगी। तो प्रथमा प्रथमा विभक्ति लाने के बाद वह तट भी बता सकता है, तटी भी बता सकता है और तटम भी बता सकता है। तटः कब होगा? पुल्लिंग में। तटी कब होगा? स्त्रीलिंग में। और तटम कब होगा? नपुंसक में। तो वह प्रथमा विभक्ति के बाद ही बता सकता है, नहीं ऐसा होगा तो सीधा तट रूप रहता है। तट, तट से ही तटी बनता है, नदट है, नद से नदी बनता है। तो वह पता नहीं चलेगा शब्द का कि वह पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है कि नपुंसक है। उसको जानने के लिए भी प्रथमा विभक्ति में सुप्रत्यय लगाना जरूरी है। उसके लगाने के बाद सुप्रत्यय लगाने के बाद क्या होता है? स्पष्ट हो जाता है कि यह पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है कि नपुंसकलिंग है। सु लगाने के बाद तटह बना तो पुल्लिंग होगा, सु लगाने तटी बनी तो स्त्रीलिंग होगी, और तटम हुआ तो नपुंसक होगा। यहाँ पर यह ध्यातव्य बात है कि जो पहले कहा कि प्रातिपदिक के अर्थ को बताएगा, लिंग को भी बताएगा और परिमाण को बताएगा, और आ, क्या कहा कि प्रातिपदिक को लिंग, परिमाण और वचन को बताएगा। अब यहाँ पर प्रातिपदिक तो है, लेकिन वह वास्तव में आ, किस अर्थ को बताता है वह तो प्रथमा विभक्ति लाने पर ही पता चलेगी कि वह तटः बनेगा तो पुल्लिंग होगा, तटी बनेगा तो स्त्रीलिंग होगा, तटम होगा तो नपुंसक लिंग होगा, ऐसा इसमें कहा गया। तो इसलिए लिंग का अलग से ग्रहण किया, प्रातिपदिकार्थ लिंग, क्योंकि प्रातिपदिक तो प्रातिपदिक का अर्थ तो पता हो ही रहा है किससे हो रहा है। जैसे रामा कहा तो प्रातिपदिक इसमें राम था, उसके अर्थ का पता रामा से हो गया। लेकिन जो यह आ, उसके पुल्लिंग है, रामा पुल्लिंग है, पता चल गया। लेकिन यह जो कहा कि केवल प्रातिपदिक के अर्थ से, यानी कि प्रथमा एक वचन का सूत्र लाने से उसका अर्थ प्राप्त हो जाएगा, ऐसा सदैव सही नहीं है। जैसे कि तट है, तट है तो तट में हम प्रथमा विभक्ति लाएंगे तो यह प्रश्न बना रहा है, वह उस तटवासी के द्वारा यह प्रश्न उठेगा कि आप इसको जो तट है, तट है ना, तटम, तो इसका तटह रूप जो है आ, कैसे जानते हैं? तो तटह रूप भी सु लगा कर ही बनेगा, तो तटह बनेगा तो पुल्लिंग हो जाएगा, तटी होगा तो स्त्रीलिंग हो जाएगा, और तटम होगा तो नपुंसक लिंग हो जाएगा। इसलिए जब कहा कि प्रातिपदिकार्थ यानी कि राम शब्द है तो रामा पुल्लिंग है यह तो पता पता चल जाता है, लेकिन तट जो है अब वह पुल्लिंग बनेगा कि स्त्रीलिंग बनेगा कि नपुंसक बनेगा, आ, यह पता नहीं चलता। यह पता कब चलता है? जब हम उसमें सु लगाते थे, सुप्रत्यय लगाते हैं तो प्रथमा विभक्ति हो जाती है। तो प्रथमा विभक्ति में आने के बाद ही तटह रहता है, और जो स्त्रीलिंग का प्रयोग हुआ तो तटी बन जाता है, और नपुंसक रहा तो तटम बन जाता है। तो इस तरह से प्रातिपदिकार्थ और लिंग, लिंग इसलिए अलग से बताना पड़ा कि कई सारे शब्द ऐसे हैं जो तीनों लिंगों में व्यवहार हो रहे हैं। तो अब प्रश्न है कि उसको कैसे लिया जाए, जो तीनों ही व्यवहार कर रहे हैं, तटह भी और तटम भी और तट तटी भी, तो इसको खाली प्रातिपदिकार्थ करने से तो काम चलेगा नहीं, क्योंकि रामा का तो पता चल गया पुल्लिंग है और तट का पता नहीं चला पुल्लिंग है कि नपुंसक है कि स्त्रीलिंग है। तो वो सु लगाने के बाद पता चल गया कि इसके तीन रूप बनते हैं, एक पुल्लिंग तट, एक स्त्रीलिंग तटी और एक नपुंसक तटम। तो इस तरह से यह सूत्र जो है प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा, उसमें प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा में प्रातिपदिकार्थ में तो आ गया, लिंग आ गया, लेकिन तट में नहीं आया। तट में तो तीनों लिंगों का चाहिए, इसलिए अलग से लिंग का प्रयोग किया, ताकि हम तट जिसके तीनों रूपों में प्रयोग होते हैं उसको समझ सकें। नहीं तो केवल प्रातिपदिकार्थ कह देने से वह अर्थ नहीं आता। जो प्रातिपदिकार्थ कहने से सु लगा दिया, प्रथमा विभक्ति हो गई, अब क्या बने? तटा बनेगा कि तटम बनेगा कि तटी बनेगा या तीनों बनेंगे? तीनों बनेंगे। तो इसलिए एक अर्थ का भान नहीं हो रहा उसमें, तीनों के अर्थ का भान। इसीलिए कहा प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। इसलिए उसमें लिंग को समझने के लिए कि तट जैसे शब्दों का कि पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है, नपुंसक है, वहाँ पर प्रथमा विभक्ति करनी पड़ेगी। यह है। इसके बाद प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण। परिमाण क्या है? तो परिमाण है जैसे कि आप देखते हैं, आप दुकान पर जाते हैं और दुकान पर जाने के बाद चावल तुलवाते हैं, मान लीजिए एक किलो चावल, दो किलो चावल। तो दुकानदार क्या करता है कि एक लोहे का बाट एक तरफ रखता है और आपको चावल तोल देता है, तो या गेहूं तोल देता है, तो एक किलो हो गया। अब रास्ते में किसी ने पूछा कि आ, क्या ला रहे हो, तो आपने कहा कि चावल। तो इसमें आ, इसका क्या परिमाण है? इसका तो इसका परिमाण बता देते हैं, एक किलो है, दो किलो है, पाँच किलो, पाँच किलो मान लीजिए, पाँच किलो है। तो अब पाँच किलो तो और ढूंढे तो कहाँ है? थैले में देखेंगे तो थैले में पाँच किलो तो दिखेगा ही नहीं। थैले में चावल है और चावल कितना है तो पाँच किलो। तो पाँच किलो चावल में पाँच किलो जो हो गया है वो चावल का विशेषण हो गया। तो द्रोणो व्रीहि, उदाहरण क्या दिया, द्रोणो व्रीहि, द्रोण भर चावल। द्रोण बहुत बड़ा एक बाट होता था, उससे चावल तोलते थे। तो वो जो चावल है उसमें जो परिमाण है, उसकी जो मात्रा है वह उसी में है, उस चावल में। तो आ, खाली यदि प्रातिपदिकार्थ कहेंगे कि परिमाण, तो परिमाण तो उस तरह से चल जा, चलने लगेगा जैसे रामा रामो रामा चलता, परिमाण परिमाणो परिमाणा। लेकिन जब कहेंगे कि परिमाण मात्र, परिमाण की अधिकता में तो परिमाण जो है चावल में जो एक किलो चावल मान लीजिए या दो किलो चावल है या एक द्रोण भर चावल है, उस चावल में द्रोण भर जो चावल है उसमें आ, क्या है, आप देखिए कि उस चावल में परिमाण है कितना, तो द्रोण का, द्रोण उस बाट से जो तोला तो उस चावल में द्रोण का परिमाण है। तो इसलिए परिमाण की अधिकता को बताने के लिए, परिमाण अधिक हुआ ना इसमें, कैसे? चावल तो चावल ही नहीं है ना, उसमें द्रोण भर चावल कह लीजिए, एक किलो चावल कह लीजिए, दो किलो चावल कह लीजिए, पाँच किलो चावल कह लीजिए, वो पाँच किलो कहाँ है, वो दो किलो कहाँ है? तो वो उसी चावल में ही तो है, तभी तो हम कह रहे हैं दो किलो चावल है, पाँच किलो चावल है, दस किलो चावल है। तो इसको ही आ, आ, जो कहा कि इसीलिए द्रोण, द्रोणो ब्रीहु ब्रूहि जो व्रीहि जो है, इसीलिए कहा गया कि प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण, परिमाण जो है वह उसके अर्थ में भी प्रथमा विभक्ति आती है। तो द्रोणो ब्रीहि में जो जो द्रोण है वह आ, उस चावल में ही है, उसकी माप है। और जब उस द्रोण को वापस किया तो द्रोण चावल को वापस किया तो द्रोण वापस नहीं हुआ, चावल वापस होता है। इसलिए इससे पता चलता है कि परिमाण को अलग से बताने के बावजूद भी वस्तु में जो परिमाण है उसको भी बताना पड़ेगा। तो अलग जगह परिमाण बताएंगे तो वो तो बहुत छोटा सा होगा, परिमाण है परिमाणो परिमाणा परिमाणम परिमाणो परिमाणा। तो इस तरह से परिमाण का प्रातिपदिकार्थ हुआ ये कि परिमाण किसको कहते हैं, एक कोई वस्तु होती है और उसकी लंबाई चौड़ाई होती है, उसकी मोटाई होती है, उसमें वजन होता है, तो उसका वह परिमाण है। तो यह उसमें रहता है उसी वस्तु में। तो एक तो द्रोण हो गया स्वतंत्र, स्वतंत्र इस अर्थ में कि एक किलो, दो किलो, तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो, आ, ये ये परिमाण प्रातिपदिक में ही आ जाएगा। लेकिन जब हम कहेंगे द्रोणो ब्रूहि, द्रोण भर चावल, बहुत बड़ा वो था, पात्र था, तो वह उसमें क्या होगा कि उस परिमाण को भी बताएगा कौन, जब हम प्रथमा विभक्ति लाएंगे। तो द्रोणो ब्रूहि, द्रोण में हम प्रथमा विभक्ति लाएंगे तो द्रोणो हो जाएगा। यह द्रोणो किसको बताएगा? चावल को, द्रोण भर चावल जितना भी होता हो उतना चावल, इसलिए अलग से परिमाण लिया। इसको और समझेंगे आगे। धन्यवाद।